Hello friends, Chatpati Rasoi with Kavita में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज मैं आपको बना के दिखा रही हूँ भरवा करेले। भरवा करेले बहुत ही टेस्टी होते हैं और आज मैं जिस ट्रिक से आपको बनाकर दिखाऊंगी ना, वो बिल्कुल भी कड़वे नहीं लगेंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे और हम बहुत ही कम ऑयल यूज़ करते हुए इनको बनाएंगे। ये बहुत ही जल्दी बन जाएंगे और ये कड़वे बिल्कुल भी नहीं लगेंगे।
तो चलिए शुरू करते हैं हम बनाना।
तो भरवा करेले बनाने के लिए मैंने यहाँ पर करेले ले लिए हैं। उनको हम अच्छे से धो लेंगे और इनको फिर हम इस तरह से छीलेंगे। हमको ये जो छिलके हैं ये बाद में हमारे काम आने वाले हैं, तो इनको हम फेंकेंगे नहीं और एक एक करके हम इनके सबके करेलों के छिलके उतार लेंगे। तो ये देखिए, इस वाले चाकू से ही बहुत ही जल्दी उतर जाते हैं। तो ये जो इसके ऊपर का और ये नीचे का जो है पोर्शन, ये हम काट के फेंक देंगे। तो ये देखिए, ये हमारे सारे करेले छिल चुके हैं। तो अब बारी है, अब हम करेले को ऐसे बीच में से इस तरह से काटेंगे और जो इनके अंदर बीज होते हैं वो हम निकाल लेंगे। आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इन करेले के अंदर जो बीज हैं वो कच्चे होने चाहिए और वो जो बीज हैं वो हमारे काम में आने वाले हैं इनकी स्टफिंग करने के लिए, तो वो बीज हम फेंकेंगे नहीं। अगर बीज पके हैं, लाल हैं, तो हम वो फेंक देंगे। तो एक एक करके हम सारे करेले के इस तरह से बीच में से कट लगा के सारे बीज निकाल लेंगे और उनको भी एक प्लेट में इकट्ठा करते रहेंगे। तो ये मैंने सारे करेलों के बीज अंदर से निकाल लिए हैं। तो अब बारी है हम इनको पीसेंगे। तो ये देखिए, ये बिल्कुल हमारे तैयार हो चुके हैं। सबसे पहले हम एक बाउल में पानी लेंगे और ये करेले इसमें डाल देंगे हम एक एक करके। इनको हम अच्छे से धो लेंगे। तो धोने के बाद हम इनको अच्छे से इनका पानी निचोड़ते हुए एक प्लेट में रख लेंगे। इस तरह से कस के इनका हम जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकाल लेंगे हम एक एक करके। ये देखिए इस तरह से।
तो हमारे सारे करेले अच्छे से वॉश हो चुके हैं। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब हम एक कटोरी में थोड़ा नमक लेंगे और करेले के ये ऊपर के जो कवर है इस तरह से हम सब में लगा देंगे। ये हम इसलिए लगाते हैं ताकि जो हमारे करेले हैं जब हम इन्हें खाते हैं तो ये ऊपर के पोर्शन में कड़वापन बिल्कुल चला जाए। तो हम सारे करेलों में ये इस तरह से नमक लगा लेंगे। इस अगर आप ये वाला स्टेप करेंगे ना तो आपके करेले बिल्कुल भी कड़वे नहीं रहेंगे। तो हम ये सारे करेलों में हमने नमक लगा लिया है और इस नमक को हम बाद में यूज़ करेंगे। तो अब बारी है जो इनके छिलके और बीच बीच के जो बीज निकले थे उनको हम यूज़ करेंगे। इस तरह का हम एक चॉपर लेंगे। अगर चॉपर नहीं है तो हम ये मिक्सी जार लेंगे, या फिर तीसरा ऑप्शन है ये छोटी वाली मुसली लेंगे जिसमें हम अदरक वगैरह कूट लेते हैं। तो हम तीनों ही ऑप्शन लेके किसी में भी हम ये अच्छे से इसको कूट सकते हैं। तो मैं यहाँ पर चॉपर यूज़ कर रही हूँ। मैं मिक्सी के जार में भी पीस चुकी हूँ और छोटे वाली मुसली में भी। तो इस बार मैं चॉपर यूज़ कर रही हूँ। आप कुछ भी जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप वही यूज़ कर सकते हैं। तो बस इसको हम अच्छे से बिल्कुल बारीक इसका हमें वो बनाना है पेस्ट, बहुत ही बारीक करना है। और इसको देखिए मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से। ये देखिए ये बिल्कुल इतना पतला होना चाहिए हमारा। आप जो भी यूज़ कर रहे हैं मिक्सी जार या फिर कद्दू या फिर ये हमारा जो छोटी वाली मूसली है। तो अब हम एक बाउल में नमक डालेंगे और ये जो हमने पेस्ट बनाया ना इसको हम उसमें डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से हम साथ के साथ इसमें डालते रहेंगे। और अब जो हमारे आधे छिलके बच गए हैं ना उसको भी हम इसमें ही डाल के दोबारा से ऐसे ही पीस लेंगे। तो ये वाला भी हम इसमें डालेंगे। ये बहुत ही जल्दी बन जाएंगे और झंझट बिल्कुल भी नहीं होती है इसमें। तो ये देखिए हमारा ये भी कितनी जल्दी से पिस गया है। इसको भी हम नमक वाले पानी में डाल देंगे। तो अब बारी है ये जो हमने बीज लिए थे ना, ये भी हम इसमें ही अच्छे से चॉप करेंगे। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जो पके हुए बीज हो, लाल हो, उनको हमें यूज़ नहीं करना है, उनको हम फेंक देंगे। और ये जब हम इसमें बनाएंगे ना तो इसमें क्रंची सा आएगा ना, वो बहुत अच्छा लगता है मिक्सचर। तो ये भी हम इसमें कर देंगे और थोड़ा सा इसमें पानी डाल के हम अच्छे से हिलाते हुए इसमें डाल देंगे। तो ये देखिए ये हम इस थोड़ी देर के लिए इसको पाँच से दस मिनट के लिए हम इसको अलग रख देंगे। तो यहाँ पर मैंने दो कच्चे आम लिए हैं और इनको हम अच्छे से छील लेंगे।
अगर आपके पास आम नहीं है तो आप आमचूर यूज़ कर सकते हैं या फिर नींबू यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ये कद्दूकस कर लूँगी, ये देखिए, और इसका पल्प निकाल लूँगी। तो चारों तरफ से कसने के बाद हम जो इसकी गुठली होगी वो हम फेंक देंगे और हमारा जो पल्प है वो तैयार हो गया है। तो अब बारी है ये जो हमने इसको पानी में भिगा के रखा था नमक के पानी को, इसको हम छान लेंगे। तो मैं इस छन्नी में इसको छान रही हूँ और छानने के बाद इसको हम एक से दो बार साफ़ पानी से धो लेंगे और उसके बाद हम इसको बिल्कुल कस के निचोड़ लेंगे ताकि इसका जो पानी है ना वो पूरी तरह से निकल जाए। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरह से कस के हम इसको निचोड़ लेंगे और एक प्लेट में इसको रख देंगे। तो हमें बाकी के भी जो मिक्सचर है हमारा ये, इसको भी हम कस के निचोड़ लेंगे। इसका जो कड़वापन था ना वो नमक के पानी में निकल चुका है, तो अब इसमें बिल्कुल भी कड़वापन नहीं है। तो ये हमारा सारा अच्छे से निचुड़ चुका है। तो ये देखिए ये हमारा बिल्कुल तैयार है। तो अब बारी है हम ये देखिए यहाँ पे हमने चार प्याज ली है, इसको भी मैंने बारीक चॉप कर ली है। आठ से नौ मैंने लहसुन की कलियाँ ली हैं, वो भी बारीक काट ली हैं। और यहाँ पे हमारा आम का पल्प भी तैयार है। तो गैस ऑन करेंगे, कढ़ाई रख के हम उस पर Mustard oil चढ़ाएंगे। मैंने यहाँ पे Mustard oil लिया है, आप चाहे तो रिफाइंड जिसमें भी आप बनाना चाहते हैं, लेकिन Mustard oil में इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा चमचा ऑयल लिया है। ऑयल गर्म हो जाने पर हम इसमें ऐड करेंगे हींग। हींग मैंने यहाँ पे वन फोर्थ टीस्पून लिया है और एक दो चम्मच मैं इसमें जीरा ले रही हूँ। जीरा हो जाने के बाद हम इसमें लहसुन डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। लहसुन का कलर चेंज हो जाने पर फिर हम इसमें ऐड करेंगे हमारा जो बारीक कटा हुआ प्याज था वो डाल देंगे हम। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हम तब तक चलाएंगे जब तक ये थोड़ा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। इसका सिर्फ कलर चेंज होना चाहिए, इसे चलाना नहीं है। तो ये देखिए इसका कलर हल्का सा चेंज हो गया है। तो इसमें हम डालेंगे डेढ़ चम्मच नमक। नमक हमारा डेढ़ टीस्पून है।
मैं इसको थोड़ा सा स्पाइसी बनाऊंगी, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा मिर्च ज़्यादा डाल रही हूँ। तो चम्मच मिर्च मैं यहाँ पर ले रही हूँ तीन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और वन टीस्पून हल्दी और अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। और अब इसमें डालेंगे टू टीस्पून धनिया पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए जब हमारा ये मसाला अच्छे से पक जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे करेले के छिलके वाला मिक्सचर और इसमें हम ये पूरा डाल देंगे और अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम तीन चार मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। तीन चार मिनट हो जाने के बाद अब हम इसमें ये देखिए कितना ये सॉफ्ट हो चुका है। अब बारी है इसमें हम थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो टीस्पून Garam masala और अब इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। और अब ऐड करेंगे हम इसमें आम का जो हमने पल्प निकाला था, कच्चे आम का, वो इसमें हम डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले कहा कि अगर हमारे पास कच्चे आम नहीं हैं तो आमचूर पाउडर या नींबू का रस, हम डेढ़ नींबू का रस इसमें मिक्स करेंगे। तो इससे भी हमारी स्टफिंग बहुत ही चटपटी बनेगी। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया। अब इसको दो मिनट के लिए हम ढक के छोड़ देंगे। तो दो मिनट हो जाने के बाद अब ये देखिए ये बहुत ही अच्छे से पक चुकी है और बहुत ही सॉफ्ट हो चुकी है हमारी स्टफिंग। हमारी स्टफिंग बिल्कुल रेडी है। तो अब हम गैस को करेंगे ऑफ और अपनी स्टफिंग को हम नीचे उतारेंगे। और अब बारी है इसको थोड़ा सा हम ठंडा होने देंगे। तो अब ये देखिए जो हमारे करेले हैं जिनमें हमने नमक लगाया था ना, वो देखिए किस तरह से ये पानी निकल चुका है। ये जो पानी निकला है ना, ये पूरा करेलों के छिलके का कड़वापन है। ये देखिए ये कितना सारा निकला है। तो बस अब इसको हम एक साफ़ पानी में से अच्छे से धोएंगे और एक प्लेट में इसको निकाल रखते रहेंगे। इस प्रोसीजर से हमारे जो
करेले का जो कड़वापन है वो निकल जाता है।
थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है, मगर करेले बहुत ही टेस्टी बनते हैं इतनी मेहनत के बाद। तो ये पानी हम फेंक देंगे। तो अब हम हमारी जो स्टफिंग हमने रेडी करी थी वो बिल्कुल तैयार है। तो अब हम करेलों को इस तरह से लेंगे और इनको इसमें हमारी स्टफिंग इस तरह से डालेंगे। और अब ये स्टफिंग फ्राई करते वक्त निकले ना, तो इसके लिए तो अब हमें कुछ करना पड़ेगा। तो अब हम क्या लेंगे, एक धागा लेंगे, नॉर्मल जो सबके घर में रील होती है ना, बस वो लेंगे और इसको अच्छे से हम टाई करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से आप इसको अच्छे से बांध दीजिए ताकि जब हम इनको फ्राई करें तो ये स्टफिंग बाहर ना निकल जाए। तो ये इस तरह से इसको हम अच्छे से बंद कर देंगे।
और सीधे से ऐसे काट के हमारा एक जो करेला है वो बिल्कुल फ्राई के लिए रेडी है। इसी तरह से हम दूसरा भी लेंगे और उसमें भी इस तरह से स्टफिंग इसमें भर के बंद कर देंगे। तो यहाँ पे हमारे इस तरह से हमने सारे करेले रेडी कर लिए हैं। तो अब बारी है, ये जो हमारी स्टफिंग बच जाएगी ना, इसको हमें फेंकना नहीं है, ये हमारे बहुत काम आने वाली है। तो बस गैस को ऑन कीजिए, कढ़ाई रखिए और उसमें ऑयल चढ़ाइए। ऑयल मैं यहाँ पर बहुत ही कम लूँगी, वन फोर्थ कप ऑयल। हमें ये बिल्कुल पूरे डिप करके इन्हें तलना नहीं है, बहुत ही बस ये हमारे इसमें से भी ऑयल बचेगा। तो ये बहुत ही कम तेल में हम बनाने वाले हैं। बस अब इसमें हम वन फोर्थ टीस्पून हींग डालेंगे ऑयल गर्म होने पर। तो ऑयल मैं यहाँ पे वही ले रही हूँ, Mustard oil, आप रिफाइंड में भी बना सकते हैं। तो जब हमारे हींग में अच्छे से खुशबू आने लग जाए ना, इसमें हम ऐड करेंगे वन फोर्थ नमक। ठीक है, वन फोर्थ टीस्पून नमक और वन फोर्थ टीस्पून हल्दी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और जब ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाए ना, तो बस गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे हम। और अब इसमें हम अपने ये जो करेले हैं ना स्टफिंग वाले, बस इसमें इस तरह से रख देंगे। जो गैस की फ्लेम है ना, वो हमको लो से मीडियम ही रखनी है। तो हमारा ऑयल इस टाइम बहुत गर्म है ना, तो बस गैस को मैंने बहुत लो रख रखी है और उसको ढक के रख दिया है। तो दो तीन मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे। ये देखिए, बस अब इनकी ना हम जो पोजीशन है वो बिल्कुल चेंज कर देंगे, इस तरह से पलट लेंगे। इनको हमें बीच बीच में चेक भी करते रहना है, कहीं ऐसा ना हो कि ये जल जाएं। तो बस इसको फिर से हम ढक देंगे और तीन से चार मिनट बाद फिर हम इसको चेक करेंगे ना, तो ये देखिए हमारे करेले का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है और ये इधर की साइड से तो ये बिल्कुल पूरी तरह से पक चुका है। तो फ्रेंड्स रिक्वेस्ट है, आप प्लीज़ इन इस तरह से करेले एक बार ज़रूर बनाएं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए इस तरह की अच्छी अच्छी टिप्स और रेसिपी देखने के लिए। तो देखिए बस फाइनली अब हमारे जो करेले ना बिल्कुल रेडी हो चुके हैं खाने के लिए। तो चलिए अब इनको हम एक बाउल में निकाल लेंगे। ये बहुत ही इस तरह से बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनेंगे ये। तो ये फाइनली बच गया और देखिए हमारा जो ऑयल है ना वो भी कितना बच गया है। तो फाइनली हमारे करेले बिल्कुल रेडी है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching, bye.